और वो क्या है? उहिल्ला लिग़ैरिल्लाहि भी, खुदा के नाम के अलावा किसी और के नाम पर जो जानवर ज़िबा किया गया है, चाहे वो बकरी ही क्यों नहीं है, उसके खाने में अगर आपके जिस्म को कोई नुकसान नहीं है, लेकिन आपकी रूह को, आपके नजरिए को, आपके एतक़ाद को नुकसान है, वो भी गंदगी है इस्लाम की नज़र में, क्योंकि इस्लाम तो शिर्क को भी गंदगी करार देता है, या मुशरिकून नजस, उसको भी गंदगी करार देता है, तो ये भी नजासत है। जो रूह एतक़ाद की नजासत है, जो फ़िक्र और नज़रिए की नजासत है, वो भी इस्लाम की नज़र में नजासत है। ये दोनों नजासतें आपके लिए मना है। वो जो आपके जिस्म के लिए गिलाज़त है और वो जो आपकी रूह के लिए गिलाज़त है, ये दोनों हराम है आपके लिए। उसमें भी अल्लाह ताला फरमा रहा है, इतनी छूट दी है अल्लाह ने, सब चीज़ें हलाल इनके अलावा, लेकिन इनमें भी फमन इज़्तुर्रा गैर बाग़िन वला आदिन, अगर कोई मजबूरी हो जाए तो इनको भी खा सकता है, उसमें भी छूट दी अल्लाह ताला। फमन इज़्तुर्रा, अगर मजबूर हो गए, जान बचाने का कोई और रास्ता ही नहीं है, कोई आया पड़ा था किसी मंदिर से चढ़ावा आया पड़ा था या किसी स्थान पर चढ़ावा आया पड़ा था, गैर अल्लाह के नाम में ज़िबा किया हुआ कोई जानवर था, जान बचाने दिखा लिया हमने, खा लीजिए, या खिंजीर का गोश्त था खा लीजिए, या मैता था या दमे मसफू था, अपनी जान, क्योंकि मुसलमान की जान तो खुदा को सबसे ज़्यादा कीमती है, तो आप अपनी जान बचाने के लिए इस्तेमाल कर लीजिए, इस शर्त के साथ कि गैर बाग़िन, ये एहसास हो कि खुदा ने इसको हराम किया है। गैर बाग़िन यानी खुदा की नाफरमानी करने वाले ना हो, खाएं तो खुदा की फर्मा बरदारी के एहसास के साथ खाएं, ए अल्लाह चूंकि तूने इजाज़त दी है हालत मजबूरी में इसलिए खाया है। वला आदिन, और ये कि उसको आदत ना बनाए, बस थोड़ा सा जितनी ज़रूरत है, बकदरे ज़रूरत, ये इस्लाम का आम उसूल है। हराम चीज़ें हलाल होती हैं बकदरे ज़रूरत, उससे ज़्यादा नहीं होती, बकदरे ज़रूरत हराम होती हलाल होती हैं। ये नहीं कि अगर आपकी चार रोटियों में आपकी जान बच सकती है तो ये मतलब नहीं है कि आप उसका स्टू बना के खाइए जी पेट भर के, ये मतलब नहीं होता, बस अपनी जान बचा लीजिए। और ये एक सुअर के गोश्त में नहीं है, हर चीज़ में यही खुदा का उसूल है। आप किसी यानी गैर इस्लामी निज़ाम के अंदर अगर आप रहते हैं या कहीं भी जो रहते हैं, जिसकी सहूलतों से आप कहाँ तक फ़ायदा उठा सकते हैं, वहाँ तक जहाँ तक आपके लिए मस्ट है, बस उससे ज़्यादा नहीं। ये नहीं कि आप इस फ़ायदा उठा करके अगर आपको इजाज़त मिल गई है दफ बजाने की हुजूर की सीरत से, तो आपने पूरा ऑर्केस्ट्रा और म्यूजिक और डांस शुरू कर दिया कि बजाती तो थी हुजूर के यहाँ अंसारी ख़वातीन दफ बजाती तो थी, इजाज़त मिल तो गई दफ बजाने की, अब दफ में से आपने पूरा ऑर्केस्ट्रा निकाल लिया, ये इजाज़त नहीं दी जाएगी। वो इजाज़त वहीं तक रहेगी, वला आदिन, उससे आगे न बढ़िए, जितनी है वहीं तक रहिए। फ़इन्न रब्बका गफ़ूरुर रहीम, तो अल्लाह ताला आपको बख्श देगा क्योंकि वो मेहरबान है। ये ये हुर्मत हिल्लत का इसमें इख्तिलाफात है। ज़ाहिर है कि जब ऐसी बात हमने जब ऐसी बात कही जाएगी कि इंसानी फितरत जिस चीज़ को ना ले वो हराम है और फितरत जिस चीज़ को ले वो हलाल है, तो फितरत पे तो फिर झगड़ा हो जाएगा ना, एक चीज़ को मेरी फितरत कबूल करेगी दूसरी की नहीं करेगी। इसलिए फ़ुक़हा कराम में इख्तिलाफ हुआ कि कोई कह रहा है ये हलाल है, कोई कहता है वो हराम, वो हलाल नहीं, एक दूसरे के ऊपर जो एतराज़ात होते हैं। इसलिए इमाम शाफ़ी कहते हैं दरिया में जो कुछ भी है वह हलाल, दरिया में सांप है या कोई भी चीज़ है वह हलाल है, मुसलमान कहते हैं।
पानी में जो कुछ है वह हलाल है, जिसको हमारे हनफी हज़रात बतौर तंज़ कहते भी है कि फिर तो धोबी की टांगें भी हलाल है जो पानी में रहती है, लेकिन ये उनका मसलक है कि जो भी पानी में है वो हलाल है। इमाम मालिक सांप को हलाल कहते हैं, गधे को, कौवे को हलाल कहते हैं, कौवा कौवा हलाल, कौवे भी बड़ा झगड़ा चलता है, कहते हैं खुर्रे कौवा खाते हैं और जो है वो खुर्रों ने कौवा को जायज़ कर दिया है, खुर्रों ने कौवा को जायज़ नहीं कर दिया है, सलफ से चला रहा है खिलाफ कि कौवा कौवा मतलब जब एक चीज़ है ही नहीं, पॉइंट आउट नहीं, कोई लिस्ट दी नहीं गई है हमको और छोड़ दिया गया हमारी उसके ऊपर, अल्लाह की तरफ से कोई लिस्ट हमें प्रोवाइड नहीं की गई है कि ये ये हलाल है, ये ये हराम है, हमारे इसको छोड़ दिया गया। तो लिहाजा इंसानी फितरत किस किस चीज़ को नफ़ी करती है और किस चीज़ को नापसंद करती है। इंसान को पसंद नहीं है शिकारी जानवर, फाड़ खाने वाले जितने भी हैं, अब दरिंदे हों फाड़ खाने वाले या दरिंदे हों या परिंदे हों, जितने भी जो भी हों फाड़ खाने वाले जितने भी हैं सारे के सारे हराम होंगे, क्योंकि इंसान की शाइस्तगी और शराफत के खिलाफ है कि फाड़ खाने वाले जानवर वो खाए। तो अब शेर भी हराम है, चीता भी हराम है, और फिर गिद्ध भी हराम है, बाज भी हराम है, चील भी, इसलिए कि सब फाड़ने वाले हैं, सब जो है ना आड़ने वाले जानवर हैं, कुत्ता भी इसलिए हराम है। सब हराम इसलिए हो जाएंगे कि इंसानी फितरत के खिलाफ है ये बात। इंसान एक शरीफ मखलूक है, फाड़ने वाली मखलूक नहीं है, और फाड़ने वाले जानवर उसकी फितरत से मुताबिक़त नहीं रखते हैं, उन्हें वो इस्तेमाल नहीं करेगा खाने के लिए। फिर वरना फितरत उसके अंदर भी आएगी, इसका मतलब यह कि वो वो फितरत अपने अंदर पैदा कर रहा है, उसके अंदर भी आएगी, तो ऐसी सारी चीज़ें हराम होंगी। लेकिन कौन फाड़ने वाला है कौन फाड़ने वाला नहीं है, इसमें इख्तिलाफ हो जाता है। बाज़ इमाम फरमाते हैं कि जो इंसान को फाड़े बस वो हराम है, और जो जानवरों को फाड़े वो हराम नहीं है। शेर हराम है क्योंकि वो इंसान को फाड़ता है, और जो जानवर अपना शिकार कर रहा है, फाड़ रहा है, तो, तो उसकी ग़िज़ा है, वो क्या फाड़ने वाला थोड़ी है, वो तो ग़िज़ा है, उसको मुफ्तरिस नहीं कहा जाएगा, इसलिए खा खा सकेंगे। तो एक तफसीली, ये तो बहुत लंबा झगड़ा है, हर चीज़ के बारे में तकरीबन झगड़ा मिल जाता है, वो कोई हलाल कह रहा है उसको, कोई हराम कह रहा है उसको। इसका कोई उसूल ये आपकी तबीयत पर है। इस पर हम इतना ही कह सकते हैं कि अल्लाह ने ये चार चीज़ें तो हमें हराम की, खुल्लम खुल्ला भी क्लियर कट, ये चार चीज़ें तो हराम है। अब इन चार चीज़ों में जो चीज़ें पाई जाती हैं, अगर किसी भी चीज़ में पाई जाएंगी तो वो भी हराम होंगी, और जिस दर्जे में पाई जाएंगी उसी दर्जे में हराम, उसी दर्जे में हराम होंगी। इंसानी फितरत जिस चीज़ से जिस दर्जे में नफरत करेगी वो उसी दर्जे में हराम होगी। कराहत करेगी तो मकरूह होगी, कराहत करेगी तो मकरूह होगी। अब मसलन गधा है, गधे को हराम कहेंगे हलाल कहेंगे, नापसंद फरमाया एक बार आपने उसको इजाज़त नहीं दी। बाद इमाम कहते हैं नहीं जायज़ है, इसलिए जायज़ है कि आपने तो बार बरदारी का जानवर था इसलिए मना कर दिया था कि बोझ उठाएगा कम हो जाएंगे तो फिर जानवर बोझ कैसे उठाएंगे, इसलिए किसी मखसूस मौके पर आपने मना फरमा दिया। ये सारे इख्तिलाफात हैं फ़ुक़हा किराम के, हमारा तो चूंकि दस हम छूते नहीं हैं इख्तिलाफात को, इसलिए एक आपको मोटे तौर पर समझा दिया है कि इख्तिलाफात की नौइयत क्या है। और वो जो इस्तिदलाल फरमाते हैं कि इन चार चीज़ों के अलावा सब कुछ हलाल है, तो वो तो गलत है, क्योंकि यहाँ जो सियाक चल रहा है, जो कॉन्टेक्स्ट है, वो है अनाम का, यानी चौपायों का।
और चौपाए आते हैं यही कुरान, भेड़, बकरी, ऊंट, ऊंटनी, गाय, ये सब चौपाए। भैंस का कोई तज़किरा कुरान करीम में नहीं है। तो आप कहेंगे कुरान करीम तो कोई मुकम्मल किताब नहीं है जब उसमें भैंस का ही तज़किरा नहीं है, गाय का तज़किरा है तो भैंस का तो इसमें है नहीं। अब भैंस हलाल है कि हराम है, इसका भी तो फैसला होना चाहिए। तो कुरान करीम ने उसके लिए साफ तौर से इरशाद फरमा दिया सूरह माइदा के शुरू में, लकुम बहीमतुल अनआम। जानवर अनआम तो ये हैं जो आठ किस्म बनाई गई, बाकी बहीमा सारे वो जानवर जो, जो, जो उस पर खड़े होते हैं, जो चार पैरों पर खड़े होते हैं बहीमा, वो सारे अल्लाह ताला ने हलाल कर दिए हैं तुम्हारे लिए। लकुम बहीमतुल अनआम के साथ साथ बहीमा को भी हलाल किया गया। और बहीमा ये वही है जो जो जंगलों में रहते हैं, जंगली गाय है, जंगली हरन है, या हरन है, वो इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं ये सब आपके लिए हलाल हैं, ये बहीमा में आते हैं, अनाम के हुक्म में है ये। और जो अनाम का हुक्म होगा वही इनका भी हुक्म होगा। यानी गाय का अगर मैता हराम है तो इसका भी मैता हराम होगा। गाय अगर ऊपर से गिर गई छत पे से नीचे हराम हो गई तो भैंस भी हराम हो जाएगी। तो ये उसी की उसमें शुमार की जाएगी। अनाम बहीमा जो है वो अनाम के ही उसमें शुमार किए जाएंगे हुक्म में, जितने भी नील गाय उसी में आएगी, हर चीज़ उसी में आएगी, जितनी जान, जंगली जानवर होते हैं। और जो दरिंदे हैं वो उससे निकल जाएंगे, क्योंकि वो बहीमा नहीं कहलाते, वो सिबा कहलाते हैं या दरिंदे कहलाते हैं। तो दरिंदे इसमें नहीं आएंगे चौपायों में, शेर नहीं आएगा, चीता नहीं आएगा, उसकी पूरी नस्ल नहीं आएगी। और शेर और चीते में जो सिफात है अगर वो किसी परिंदे में है तो वो भी नहीं आएगा। परिंदा खसोट रहा है, और जो वैसे पंजे वाले होते हैं जिन्हें मखालिफ कहते हैं, वो सारे जानवर हराम हो जाएंगे आपके लिए। और जो ऐसे पंजे वाले नाखून वाले हैं, जो खरोंच वाले नहीं है, नाखून वाले, बेजरर नाखून वाले जितने भी परिंदे हैं वो हलाल हो जाएंगे। तो ये एक उसूल है। कुरान शरीफ में या हदीस में इसकी कोई लिस्ट नहीं है, बस ये उसूल दिया अल्लाह ताला ने, और इस उसूल की रोशनी में हमें खुद फैसला करना है। इसलिए इख्तिलाफात होते हैं उलमाए किराम में, किसी के नज़दीक ये उस चीज़ में आ जाता है, किसी के नज़दीक नहीं आता है। उसूल ये मिला कि असल में तो ये चार चीज़ें हलाल हैं। अब इसके बाद हम अपनी तबीयत से खुद फैसला करेंगे कि कौन सी चीज़ किस में आती है, और अगर हमारी तबीयत कह रही है तो अल्लाह ताला उस पर दारगी नहीं फरमाएगा। आम उसूल जो हमें ये मिलता है। अब यहाँ यहूद के लिए अल्लाह ताला ने फरमाया वअलल्लज़ीना हादू हर्रमना। अब इसमें हाशिम मैंने देखा, हाशिम में अभी मैं देख रहा था बहुत सी चीज़ों का इन्होंने तज़किरा किया, अगर आप इजाज़त दें तो मैं पढ़ के सुनाऊँ आपको। ये कह रहे हैं कि इमाम मालिक और औज़ाई के नज़दीक शिकारी परिंदे हलाल हैं, इमाम लैस के नज़दीक बिल्ली हलाल है, इमाम शाफ़ी के नज़दीक सिर्फ वो दरिंदे हराम हैं जो इंसान पर हमला करते हैं, जैसे शेर, भेड़िया, चीता वगैरह। इकरमा के नज़दीक कौवा और बिज्जू दोनों हलाल हैं। हनफिया तमाम हशरात को हराम करार देते हैं, मगर इब्ने अबी लैला, इमाम मालिक और इमाम औज़ाई के नज़दीक सांप हलाल है, वगैरह वगैरह। ये सब है अक़वाल है ये, उनको तो आप इसमें मुलाज़ा फरमाएँ या इसकी तहक़ीक़ कर आप शौक़ हो तो करें। लेकिन यहाँ जो कुरान करीम बयान कर रहा है और जो बहस है वो है मुशरिकीन से, और मुशरिकीन से जो बात कही जा और यहूद से, उनसे ये बात कही जा रही है कि तुमने जो तक़सीम जो कर यहूदियों ने भी उन्हीं के लिए उसूल बनाए थे, उसी के बारे में कुरान करीम की वजाहत और सराहत है। इसे लेकर ले जाकर परिंदों परिंदों में मत ले जाइए, या ये मत कह दीजिए कि शेर भी हराम हो, हलाल हो गया, क्योंकि चार चीज़ों के अलावा तो कोई चीज़ हराम ही नहीं है, लिहाजा शेर भी हलाल है और बिज्जू भी हलाल, चीता भी हलाल है, सब चीज़ हलाल है, ये मतलब नहीं है, बल्कि जो बहस चल रही है उसमें सिर्फ ये चार चीज़ें हराम। अब आ जाता है ये कि फिर यहूदियों के ऊपर क्यों हराम की गई थी चीज़ें, ऊँट उन पर क्यों हराम किया गया, खरगोश उन पर क्यों हराम किया गया, जब खुदा का यही उसूल है। ऊँट बेचारा न दरिंदा है, न उसके पंजे हैं, न वो फाड़ खा रहा है, न वो खिंजीर है, न वो दमे, न मैता है, न फिर खरगोश है, ये सब हराम क्यों है, इसको क्यों हराम करार दिया गया था, उसको अल्लाह ताला फरमा रहा है। वअलल्लज़ीना हादू हर्रमना कुल्ल ज़ी ज़ुफुर, हर नाखून वाले जानवर को हमने यहूदियों पर हराम करार दिया था। व मिनल बक़री वल गनम, और जो बकरी है और जो गाय है, हर्रमना अलैहिम शुहूमहुमा, उनकी चर्बी हमने हराम करार दी थी। इल्ला मा हमला ज़ुहूरुहुमा, मगर वो चर्बी हराम नहीं करार दी थी जो उनकी पीठ पर लगी हो, पुश्तों में हो, अविल हवाया, या जो उनकी आंतों में हो, और मुख्तलत बिअज़्म, या जो हड्डियों में हड्डियों में या जो गोश्त के साथ मतलब लगी हुई हो, वो चर्बी हराम नहीं थी, बाकी चर्बी हराम है। ये हमने यहूदियों पर क्यों हराम किया था? ज़ालिका जज़ैनाहुम बिबग़यिहिम, ये उनकी सरकशी की सजा थी। जैसे एक तबीब जो है दवा देता है मरीज के मिजाज के एतबार से, यहूद चूंकि सरकश हो गए थे और बहुत चर्बी चढ़ गई थी आंखों पर, इसलिए अल्लाह ने चर्बी को हराम कर दिया। ये है मतलब क्योंकि बहुत ही दिमाग उनका खराब हो गया था और बहुत ही अनवा अक़साम की उसमें तलज़्ज़ुज़ में पड़ गए थे, ज़बानों ज़बान के चटखाने में पड़ गए थे और बस मादा परस्ती उनको सख्त दिल हो गए थे, इसलिए खुदा ताला ने ये चीज़ें उनके ऊपर हराम की। सज़ा बिबग़यिहिम, सज़ा सज़ा के तौर पर हराम की। ज़ालिका जज़ैनाहुम बिबग़यिहिम, हमने उनकी सज़ा की बिना पर उनके लिए हराम की। अब यहाँ तो अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि हमने हराम की, और वहाँ अभी तो मैंने जो आयत पढ़ी थी उसमें ये था कि उन्होंने खुद हराम की। कुल्लु तआमि कान हिल्लन लिबनी इसराईल इल्ला मा हर्रम इसराईल अला नफ्सिही मिन क़ब्लि अन तुनज़्ज़िल तौरात, हमने तो सब कुछ हलाल किया था, उन्होंने खुद ही हराम कर लिया। कुल्लु तआमि कान हिल्लन लिबनी इसराईल इल्ला मा हर्रम इसराईल अला नफ्सिही, खुद उन्होंने हराम किया। और यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहा है हर्रमना, कि हमने हराम किया। तो अल्लाह ने हराम किया कि उन्होंने खुद ने हराम किया? किसने हराम किया इन चीज़ों? ये एक बड़ी बहस है मुफ़्तिरीन किराम। मैंने जो मैं मैं जो सोचा है इसके ऊपर, तो मैं ये समझता हूँ कि इन सारी आयतों को हम एक तरह से सब जोड़ सकते हैं, तो और जगह जगह लिखी हुई है कुरान करीम में, सूरह नहल में भी है। अल्लाह ताला ने तो सिर्फ चर्बी हलाल की, वो वाली हराम की बस जो पीठ में कि इसे मत खाओ, और यानी चर्बी हराम की मगर वो हराम नहीं की जो पीठ में है और जो आंतों में है और जो गोश्त में मिली हुई है, कि उसको अलग नहीं कर सकते, मुश्किल होता है उसको अलग करना चर्बी का, उसको अल्लाह ने हराम नहीं किया था।
वो हलाल की, चर्बी हराम की गई थी, बस बहुत चर्बी मत खाओ, बड़े मुचर्रब सालन मत खाओ, दिल बहुत तुम्हारा मोटा हो गया है, ऐसा ना करो, लेकिन इतना जो लगी रहती है चलने दो इसे, ये मतलब था अल्लाह ताला का। लेकिन इनके जो उलमाए किराम थे और मौलवियान इज़ाम थे, वो तकवा के जोश में इतने आगे बढ़े कि उन्होंने कहा कि नहीं, छुएंगे भी नहीं हम। तो कुछ तो अल्लाह भी ने हराम किया, कुछ इन्होंने खुद हलाल किया, खुद ने हराम किया। और यही है वो पाबंदियां जो फरमाया गया कि हुजूर उन पाबंदियों को हटा रहे हैं जो उनके उनके अहबार ने और उनके रुहबान ने लगाई थी। अब जाहिर अगर अल्लाह ताला ने अगर लगाई थी तो उनके अहबार को बदनाम करना बेकार है, या उनके रुहबान को या उनके मौलवियों को बदनाम किया जा रहा है, तो अल्लाह ने लगाई थी और उनकी सरकशी की बिना पर लगाई थी, सजा खुदा ने दी थी, बदनाम हो रहे हैं उनके उलमाए किराम। तो ये बात नहीं है, अल्लाह ताला ने सजा दी और उनके ऊपर चर्बी को बस हराम किया कि ज्यादा मत खाओ मुरगन खाने, इतना हराम किया। ये हजरात इस कदर जोश तकवा में आए कि उन्होंने कहा कि अब तो बिल्कुल छूना ही नहीं है, अब बिल्कुल उन्होंने चर्बी हर जगह की जो आगे लगी हुई है हड्डियों की वो वो भी खत्म कर रहे हैं, गोश्त में से भी निकाल के काट काट के फेंक रहे हैं कि ये मुत्तकी परहेजगार ज़्यादा है ज़्यादा, इसलिए उसको जोश में आ गए। तो कुछ उन्होंने खुद अपने ऊपर हराम किया और कुछ अल्लाह ने हराम किया। वो इतना आगे बढ़े कि अब उसमें तो दोनों ही बातें हैं, यानी कुरान करीम की जो आयात मुख्तलिफ गिना रही हैं, कहीं उनके उलमा पर डाल रही हैं, कहीं कुरान करीम अपनी तरफ मंसूब कर रहा है। हर खाना हराम था, चर्बी को हराम किया गया, सिर्फ हलाल था, सिर्फ चर्बी को हराम किया गया था, उसमें भी वो आगे बढ़े और उसको भी उन्होंने अपने ऊपर हराम कर लिया। इस कदर नेक बने और उन पाबंदियों को हटाया फिर अल्लाह ताला। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे हम मसलन बहुत नेक हो जाए, अब कुरान करीम ने खून को बस हराम दिया करार दिया है, अब हमारे कोई बहुत ही मुत्तकी परहेजगार आ जाएं और वो जनाब गोश्त में से निचोड़ने लगे खून को के साथ भी, तो खून इसमें रह गया अभी एक आध बूंद, दो चार बूंद रह गया। तो ये इस तरह का जो गुलू होता है तकवा में, ये गुलू ये बिल्कुल नापसंदीदा है। और ये इस्लाम जो है इतना गुलू, इस कदर गुलू का इस्लाम कायल नहीं है, इस कदर के तकवे का इस्लाम कायल नहीं है, इस ज़बरदस्त तकवे का जो मीनिया बन जाए आदमी का, यानी जो ज़हनी उसकी खोखलेपन के ऊपर दलालत करता हो। हमारे पास एक साहब तशरीफ लाए, तकवा की किस्म तो मुसलमानों में भी चलती है काफ़ी, बहुत बारीक वाला जो तकवा होता है <coughs> ये हमारे यहाँ भी चल पड़ा है, इसका इस्लाम की इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, इसको ये तकवा नहीं कहा जाता है, ये एक ज़हनी मर्ज़ है जो आदमी पैदा हो जाता है, तकवा नहीं है। तो कहने लगे कि साहब वो अब तो साइंस ने साबित कर दिया है कि पानी लोहे के अंदर ज़र्रे वो होते हैं, खुक्कल होता है लोहा, तो साफ कर दिया तो फिर क्या हो, तो फिर जो टंकी का जो पानी जाता है इसके अंदर ये इसमें तो खुक्कल हुआ, ये टंकियाँ तो खुक्कल हुई, तो ये नालियों में से भी निकलती हैं टंकियाँ, और ये जौड़ों में से भी निकल के जाती हैं नालों, तो उससे पानी गंदा नापाक हुई, क्या उससे वो जायज़ है कि जायज़ नहीं है? तो इस तरह के सवालात जो होते हैं इंतहाई बारीक वाले, यही सवालात करते थे बनी इसराइल अपने उलमाए किराम। और हज़रत मूसा से आपने सुना ही होगा सूरह बकर में, गाय है तो गाय का रंग कैसा है बताइए साहब, रंग बता दिए तो बताइए कि हल जोते हुए है कि नहीं जोते हुए, अच्छा ये बता दिए, उम्र बताइए कितनी है उसकी।
और अभी समझ में नहीं आया और कुछ बताइए कुछ पता चला। ये सब इसलिए नहीं होता था कि बहुत ज़्यादा अमल करना चाहते थे, बल्कि इसलिए कि भागने का कोई रास्ता मिल जाए, कहीं से भागने का कोई रास्ता मिल जाए। और वो भागने का रास्ता ढूंढने के लिए जितने सवाल करते थे अल्लाह ताला इतनी कैदें उनको बढ़ाते थे कि भाग नहीं सकते, अच्छा ये तो फिर ये भी लो, ये भी कैद बढ़ाओ, ये भी कैद बढ़ाओ। जितना मुत्तकी बनने की आप कोशिश करेंगे इतना ही अल्लाह ताला आपके लिए सख्ती करते रहेगा। कुरान करीम में इसलिए उसूल दिया गया, ला तसअलू अन अश्या इन तुब्द लकुम तसुकुम। ऐ मुसलमानों, ज़्यादा सवाल मत करो, जितना सवाल करोगे तो फिर बाद में तुम्हें ही तकलीफ। खुदा ताला ने जिन चीज़ों को वाइट छोड़ा है उनको वाइट रहने दो, ज़्यादा कुरेदो मत। ज़्यादा कुरेदोगे ना तो हर चीज़ हराम हो जाएगी, दुनिया में तो फिर जीना ही मुश्किल हो जाएगा। सूद है, सूद हराम है। अब आप मज़ीद कुरेदने लग जाएंगे तो फिर तो आपका जीना मुश्किल हो जाएगा। हिंदुस्तान जैसे मुल्कों में यहाँ तो सब कुछ बैंक से हो रहा है, बैंक के ज़रिए हो रहा है, बैंक के थ्रू हो रहा है, वही चैनल है। सामान खरीद रहे हैं तो दे रहे हैं तो बाहर के काम एल सी के ज़रिए आप कर रहे हैं तो कलेक्शन पे कर रहे हैं तो बैंक के ज़रिए आप कर रहे हैं, और बैंक है एक सूदी इंस्टीट्यूशन। चीज़ें मार्केट में आ रही हैं तो जाहिर है कि उस पर कहीं ना कहीं सूद मिला हुआ है, मिला हुआ है। कारखाना सूद लेके बना रहा है, कोई भी चीज़ टेप रिकॉर्ड बना रहा है तो उसमें सूद मौजूद है, उसमें जैसे quran टेप हो रहा है तो जाहिर है कि एक ऐसे टेप रिकॉर्डर में टेप हो रहा है जिसको कि एक टेप रिकॉर्डर कंपनी ने बैंक से सूद लेके बनाया है, तो नापाक हो गया, तो बिल्कुल खत्म। कैसेट भी नापाक, ये टेप रिकॉर्डर भी नापाक, हर चीज़ नापाक। और ज़्यादा आप बारीकी में जाएंगे तो फिर हर चीज़ हराम आपके लिए हो जाएगी। इसलिए खुदा ताला का उसूल ये हमने हमें ये दिया कि ज़्यादा बारीकी में नहीं जाइए। खाना खाने जा रहे हैं किसी के अंदर पूछ रहे हैं कि इसकी कमाई कैसी है, क्या करता है, खाना खाऊं क्या नहीं खाऊं। आप कौन होते हैं इतना बारीक छांटने वाले? आपकी क्या ज़रूरत पड़ी? एक आदमी आपको बुला रहा है, उसके अगर हलाल रोजी के कोई और ज़रिया मौजूद है तो आप ये भरोसा कीजिए कि वो अपनी हलाल रोजी के लिए बुला रहा है। बस इतना बारीक मत जाइए कि उसके आबा अजदाद के साथ कुछ तो कि आप तहकीकात करने बैठ जाए कि क्या है कैसे है क्या कुछ नहीं है। ये है सही इस्लामी तकवा। और बारीक वाला वो जो तकवा है तो वो माइक्रोस्कोपिक तकवा इस्लाम को मतलूब नहीं। वो जो है एक ज़हनी मर्ज़ है। बनी इसराइल इस, इस ज़हनी मर्ज़ में शिकार हुए और इसलिए अल्लाह ताला ने उनको देखिए किस तरह अल्लाह ताला के कितना उनको समझाया जलाया। तो ये उनकी बग़ी, यही हो सकता है कि बग़ी इसी चीज़ को कहा गया हो। सर, ये सरकशी जो जो है उनकी इसी इसी बात को, ये जो बारीक जो छांटा करते थे, बात मीन मेखे निकाला करते थे, उसी चीज़ को अल्लाह ताला ने सरकशी करार दिया। बहुत मुमकिन है। और इसलिए अल्लाह ताला ने बतौर पेनल्टी उनके ऊपर हर चीज़ हराम कर ये सारी चीज़। व इन्ना लसादिकून, और हम सच्चे हैं। अल्लाह ताला फरमा रहा है और हम सच्चे हैं। क्या ये क्या बात है, अल्लाह हम सच्चे हैं, हम सच्चे। अल्लाह ताला झूठा कौन करा है, नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। हम सच्चे हैं, इसका तो कोई बहस यानी मौजू से ताल्लुक ही नहीं लग रहा है कि हम सच्चे हैं। इसका मतलब ये अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि तुम झूठे हो, हम तो हैं ही सच। यानी तुम जो कुछ कहते हो ये हराम वो हराम, ये हलाल वो हलाल, और जितना तुम ये सब कुछ करते हो जिसकी कोई दलील तुम्हारे पास नहीं, तुम झूठे हो। सच वो है जो हम बता रहे हैं, जो हम बता रहे हैं वही सच है कि खुदा ताला ने इन चीज़ों के अलावा किसी चीज़ को हराम नहीं करार दिया। खुदा ताला की शरीयत की असल जो है समाहत है, यानी इबाहत, चीज़ें जायज़ हैं। खुदा ताला दुनिया के दरवाजे आप पे खोलना चाहता है, बंद नहीं करना चाहता है। ये असल यही है, सच यही है, और वो झूठ है कि तुम क्या वह इन्ना लसादिकून। फ़इन कज़्ज़बूका फ़क़ुल रब्बुकुम ज़ू रहमतिन वासिआ।
और फिर भी अगर आपको झुठलाते हैं ये रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप इनसे कहिए कि मेरा रब बड़ी रहमत वाला है। वला युरद्दु बअसुहु अनिल कौमिल मुजरिमीन, और उसका अज़ाब मुजरिमों पर से टला नहीं करता। बड़ी रहमत वाला है वो खुदा, इसलिए तो इतनी छूट दे रहा है अपने बंदों के लिए, खाने पीने की सारी चीज़ें वो हलाल कर रहा है, इसलिए तो कि वो रहमत वाला है। उसके फल इसलिए नहीं निकलते पेड़ों पर कि सड़ के ख़त्म हो जाए, जानवर इसलिए नहीं बनाता वो कि मर जाए, वो ढांचे बन के पड़े रहे, इसलिए नहीं, बंदों ही के लिए बना रहा है फल, बंदों के लिए उगा रहा है खेत, सारी चीज़ें उसी के लिए हैं। बंदों को भूखा मारना उसका मकसद नहीं है, उसका मंशा नहीं है। वो रहमत वाला है, रहमत वासिआ। लेकिन उस उसकी वसी रहमत वाला होने का मतलब ये नहीं है कि तुम जो चाहे भौंकते रहो, तुम जो चाहे जो चाहे कहते रहो, जो चाहे उसूल बनाते रहो, खुदा ताला किसी चीज़ को पकड़ेगा ही नहीं। बस वो तो रहमत वाला है। आप दंदनाते फिरिए दुनिया में और आप बन जाइए मुकन्निन और कानून साहब, तो खुदा ताला आपको पकड़ेगा नहीं। रहमत के साथ साथ उसका उसूल ये भी है कि वो मुजरिमों को माफ़ नहीं करेगा। वला युरद्दु बअसुहु अनिल कौमिल मुजरिमीन। सयक़ूलु अश्रकू लौ शाअ अल्लाहु मा अशरकना वला आबाउना वला हर्रमना मिन शै। अब यूं कहेंगे ये मुशरिक, कोई दलील नहीं बचेगी ना, तो अब यूं कहेंगे अगर अल्लाह की मशीयत न होती तो ना हम शिर्क करते, ना हमारे आबा अजदाद शिर्क करते, और ना हम अपनी तरफ से किसी चीज़ को हलाल या हराम कर सकते। ये जो पूरा एक ढांचा चल रहा है, पूरा निज़ाम चल रहा है, चीज़ें हलाल चल रही हैं और हराम चल रही हैं हमारे कहने से, इसमें अगर मशीयत बारी शामिल ना होती तो इतना बड़ा सिस्टम कैसे चलता? ये तो खुदा ताला की इजाज़त से चल रहा है, ये तो उसकी इज़्ज़त से चल रहा है। हम आप इस पर तनकीद फरमा रहे हैं कि हमारा अपना खुद साख्ता है, हमारा खुद साख्ता होता तो कब का ख़त्म हो गया होता, हमारी नस्लें गुजर गई हैं, आबा अजदाद गुजर गए, तो पूरा ढांचा कायम है पूरे तमद्दुन का। तो जाहिर है कि खुदा ताला इसको देख रहा है, उसको देखते देखते कायम है, तो उसकी खामोश मंशा हमें हासिल है। यूं ही कहेंगे इसके अलावा कोई दलील नहीं। कज़ालिका कज़्ज़बल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम हत्ता ज़ाक़ू बासना, सारे झूठे यही कहते हैं अल्लाह ताला। तो हर आदमी दलील दे सकता है, ज़ालिम कह सकता है मैं तो जुल्म कर रहा हूँ तो अल्लाह देख रहा है, तो अल्लाह की मंशा से कर रहा हूँ, अगर अल्लाह चाहता तो मैं जुल्म कर ही नहीं सकता। शराब पीने वाला कह सकता है अल्लाह चाहता तो मैं शराब पी ही नहीं सकता था। बदकारी करने वाला कह देगा कि मैं अगर अल्लाह चाहता तो मैं बदकारी कर ही नहीं सकता था, अल्लाह मियां मुझसे बदकारी करा रहा है, ये दलील तो फिर यहीं तो नहीं चलेगी खाली, ये तो पूरा दुनिया में जितने गुनाह हैं हर गुनाह की दलील बन जाएगी। हर आदमी यही दलील पेश कर देगा हर गुनाह के लिए, अल्लाह मियां चाह रहा है इसलिए हो रहा। ये क्या के लिए पैगंबर परेशान करने के लिए आते हैं? किताबें क्यों उतरती हैं? खुदा की मशीयत, खुदा की मशीयत से तुम अगर गुनाह करते हो तो खुदा ही की मशीयत से तो खुदा के पैगंबर भी आते हैं और उसी की मशीयत से उसकी किताबें भी आती हैं। अगर तुम्हें गुनाह करने का हक खुदा की मशीयत से मिला है तो खुदा ताला को पैगंबरों के जरिए तुम्हें पकड़वाने का हक भी खुदा की मशीयत ही से मिला है। तो उसका मंसूबा चल रहा है, ये कोई दलील नहीं है। अल्लाह अगर चाहता, अल्लाह तो देख रहा है। हुकूमत होती है अपने बागियों को देखती रहती है, गद्दारों को देखती रहती है, एकदम तो नहीं पकड़ लेती, देखती है बहुत लंबे टाइम तक देखती है और फिर एकदम पकड़ती है।
पकड़ लेती है जब दलाइल फराहम हो जाते हैं उस वक्त पकड़ती है, और उसका एक दिन मुकर्रर होता है, वो साबित की जाते हैं सारे, उसके बाद उस पर इल्ज़ाम साबित होता है। यही तो है। अब अल्लाह ताला अगर देख रहा है तो इसका मतलब थोड़ी होता है कि अल्लाह ताला की मशीयत हासिल है, इसको ये मंशा हासिल है। खुदा ताला तुम्हारे खिलाफ सबूत इकट्ठे कर रहा है। खुदा ताला जो है तुम्हें एक दिन पेश करेगा और तुम्हें कायल करेगा। ये उसकी मशीयत का सबूत, ये उसकी मर्जी का सबूत नहीं है, ये तो उसका सबूत है कि उसने तुम्हें ढील दे रखी है, ढील दे रखी है, और वो तुम्हें एक रोज तुम्हारे सारे जराइम समेत पेश कर देगा, तुम्हारे सारे अमाल को तुम्हारे सामने पेश कर देगा। कुल हल इंदकुम मिन इल्मिन फतुखरिजूहु लना, इनसे कहिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुम्हारे पास कोई इल्म है, कोई दलील है, अगर हो तो पेश करो। इन तत्तबिऊना इल्ला ज़न्न, तुम महज़ अटकलबाजियां करते हो, जुमला फेंक दिया समझे दलील बन गई, बस अटकलबाजी मुंह से निकाल दिया कुछ भी भोंक दिया दलील हो गई, ऐसा नहीं होती। तुम सिर्फ अटकलें मार रहे हो, इन तुम इल्ला तखरुसून, खाली बेकार बेकार की बकवास, फजूल की बकवास कर रहे हो। कुल फलिल्लाहिल हुज्जतुल बालिगा फलौ शाअ लहदाकुम अजमईन, ये खुदा ताला कुल फलिल्लाहिल हुज्जतुल बालिगा, अल्लाह ताला तो सिर्फ दलील रोशन है खुदा के ज़िम्मे में, तुम्हें हिदायत देना खुदा के ज़िम्मे नहीं। खुदा ये ज़रूर है कि हक हक और बातिल को वाज़ेह करे, खैर और शर को वाज़ेह करे अल्लाह ताला। अल्लाह के ज़िम्मे बस इतना ही है, फलिल्लाहिल हुज्जतुल बालिगा, कि वो दलील रोशन तुम्हें मुकम्मल दलील दे दे, हक के ऊपर दलाइल, ऐसे दलाइल जो आदमी की समझ में आ जाए, उसके सामने हक वाज़ेह हो जाए, वो जान ले कि क्या शर है और क्या खैर है, बस इतना ही करता है अल्लाह ताला। शर और खैर को वाज़ेह करता है, वो दलीलें इतनी दे देता है कि आदमी चाहे तो समझ सकता है कि शर क्या है और खैर क्या है। इसके बाद हिदायत भी खुदा ताला दे, ये अल्लाह ताला के ज़िम्मे। वलौ शाअ लहदाकुम अजमईन, अगर वो चाहता उसकी मशीयत में होता तो हिदायत भी तुम्हें दे देता, लेकिन हिदायत ये ये उसके उसमें शामिल नहीं है, उसकी मशीयत में शामिल है इम्तिहान के, उस इम्तिहान में कामयाब होकर तुम हिदायत पाओ। मशीयत है उसकी यही इम्तिहान जो चल रहा, इसमें ही कामयाब होकर तुम अल्लाह के नाम पाओ, यह है उसकी मशीयत। लेकिन क्या चीज खुदा ने रखी है अपने अपने लिए? फलिल्लाहि हुज्जतुल बालिगा, उसने रखी है हुज्जतुल बालिगा, एक दलील, मुकम्मल दलील जो समझाने वाली हो, वहां तक खुदा ताला दलील पेश करे, पैगंबर के जरिए, किताबों के जरिए। बस अब अल्लाह ताला इसके बाद नाइंसाफ नहीं ठहरेगा अगर अल्लाह ताला मुजरिमों को उनके जुर्म पर पकड़े। बाकी रहा हिदायत देना, हिदायत पैदा ही वो आदमी को मुसलमान करे या हिदायत पर पैदा करे, ये अल्लाह के ज़िम्मे नहीं है। इससे तो बेहतर ये था कि आदमी ईंट पत्थर की तरह पैदा होता, उसमें शऊर इरादा, इरादा ही नहीं होता, या फरिश्ता पैदा होता, पैदा ही क्यों करता आदमी? अल्लाह ताला जरूरत क्या आदमी पैदा करने की? आदमी को जो इरादे के साथ पैदा किया है, अपने इरादे से आप मकान बना रहे हैं, अपने इरादे से आप ट्रेनें बना रहे हैं, सड़कें बिछा रहे हैं, आपके इरादे का ज़हूर दुनिया में हो रहा है जब, और अपने इरादे के मुताबिक आप जो चाहे कर रहे हैं, चाहे गड्ढा खोद रहे हैं, चाहे कुआं खोद रहे हैं, चाहे इमारत बना रहे हैं, जब आपका इरादा दुनिया में जाहिर हो रहा है, मादी दुनिया में, तो खाली अखलाक और अमाल के अंदर ही आपका इरादा जाहिर ना हो, यहाँ भी आपका इरादा जाहिर होना चाहिए। चाहे तो नेकी करें, चाहे तो खैर करें, शर करें, चाहे खैर करें। दुनिया में जो आप चाह रहे हैं वो हो रहा है। चाहते हैं सफर करें करते हैं, चाहते हैं न करें घर बैठे रहते हैं, किसी को मारे तो चाहता मार लेते हैं, माफ करें तो माफ कर लेते हैं। दुनिया में हम कुछ कुछ आप अपने इरादे से कर रहे हैं, तो नेकी के मामले में क्यों अल्लाह ताला थोप दे नेकी आपके ऊपर?
नीली शर्ट पहने के पीली शर्ट पहने, आप अपने इरादे तय करते हैं, पहने या ना पहने ये भी अपने इरादे तय करते हैं। तो फिर ने, आप नेकी ही करें, ये अल्लाह ताला आपके क्यों थोपे? तो फिर जो उसूल आपका मादी दुनिया में चल रहा है वही अमाल की दुनिया में चल रहा है। अल्लाह ताला हिदायत आपके ऊपर थोपेगा नहीं। फलो शाह लहदाकुम अजमईन, वो अगर चाहता तो सिरे से तुमको जरूरत ही क्या थी कि ये हलाल और वो हराम सारी बहस पैदा ही तुमको मादरज़ाद वली पैदा करता, बस कोई जरूरत ही नहीं थी सारे चक्करों। रसूलों को भेजने की भी जरूरत नहीं थी, किताब भेजने की भी जरूरत नहीं थी, कोई जरूरत ही नहीं थी, फरिश्ते ही पैदा होते। लेकिन ये खुदा के मंसूबे में शामिल नहीं है। कुल हलुम्मा शुहदाअकुम अल्लज़ीना यशहदूना अन्नल्लाह हर्रमा हाज़ा, आप इनसे यूं भी कहें रसूल के लाओ अपने गवाहों को जिन्हें तुम खुदा के साथ शरीक करते हो, लाओ अपने गवाहों को, इनसे पूछो क्या अल्लाह ने हराम की है सारी चीजें। क्या आपको इशारा मिला इस आयत में? गवाहों से पूछो क्या खुदा ने हराम की है? कहीं शहीद हो अगर वो गवाही दे दें कि हाँ खुदा ने हराम की है, गवाह गवाह कहाँ से दे देंगे? गवाह क्यों कह देंगे कि अल्लाह ने हराम की है? इसका साफ मतलब ये है कि जिन्हें वो शरीक समझते थे मुशरिकीन और जिन्हें वो गवाह बना रहा अल्लाह ताला, वो भी ये बात मानते थे कि हराम हलाल का हक सिर्फ अल्लाह ताला। तभी तो उनको उनसे गवाही दिलवाई जा रही है कि बताओ क्या अल्लाह ने हराम की है। अगर वो मानते ही नहीं, अगर वो यूँ कहेंगे नहीं हमने हराम की है या हमने हलाल की है, तो फिर उनसे ये गवाही क्यों दिलवाई जाए कि ज़रा गवाही दो कि क्या अल्लाह ने हराम की है वाकई? जो आदमी मानता ही नहीं कि अल्लाह हराम हलाल करता है, उससे क्यों गवाही दिलवाई जाएगी? इसका साफ मतलब यह है कि मुशरिकीन मक्का के शरीक ये बात मानते थे और उनके उलमा, उनके अहबार, उनके रुहबान ये बात मानते थे कि हलाल और हराम का हक सिर्फ अल्लाह ताला को है और किसी को नहीं। ये बात वो तस्लीम करते थे, लेकिन अपने हाथ में इख्तियारात ले रखे थे हलाल और हराम के और मंसूब करते थे खुदा की तरफ। तभी तो इस जुमले का कोई मतलब बनता है। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जुमला सुनिए, ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कहिए कि लाओ तुम अपने शरीकों को और उनसे गवाही दिलवाओ कि क्या वाकई अल्लाह ने हराम किया इन चीज़ों को, उनसे गवाही दिलवाओ क्या वाकई अल्लाह ने हराम किया इन चीज़ों को। यानी मान लेंगे उनकी बात को हम अगर वो कह दें तो फिर वो क्यों कहेंगे? इसका साफ मतलब ये है कि वो खुद मानते हैं कि सिर्फ हलाल और हराम का इख्तियार अल्लाह ताला को है, इसलिए खुदा ताला उन्हीं को बुला रहा है कि जिन्हें तुम पूछते हो जरा उनसे ही पूछ लो। पॉइंट ऑफ आर्गुमेंट तो कॉमन होना चाहिए ना, दलील तो वो चीज़ बन सकती है जिसको मैं भी मानूं और आप भी माने, वो तो दलील बन सकती है। मैं आपको कायल करूं मसलन, अगर आपको मैं कायल करूं नरसिम्हा राव जी के हवाले से कि साहब ने ये फरमाया है, तो आप जब कायल होंगे जब उनको अपना दादा आप मानते हो। किसी बीजेपी के वर्कर को और मैं कायल करूं नरसिम्हा राव के कॉल से तो कायल नहीं होता। Point of point of argument तो जो है कॉमन होना चाहिए। तो शुहदा के कॉल से तो वो कायल, अल्लाह ताला जब उनसे कहलवा रहा है तो उसका मतलब ही बात वही कहलवाना चाहता है जिसको वो भी मानते हैं, कॉमन, यानी हाँ वाकई अल्लाह ही को हक है हलाल और हराम का, इसी की गवाही अल्लाह ताला उनसे दिलवा रहा है। और जिसका साफ मतलब ये कि उनको उलमा भी मानते थे, उनके रहबार भी, उनके पादरी भी, सब मानते थे कि हराम हलाल का हक अल्लाह ताला को है, लेकिन खुद को ये मानते थे कि हम खुदा के नुमाइंदे हैं, हम जो हलाल हराम करते हैं उसको अल्लाह ताला की सेंक्शन हासिल होती है। गोया खुदा ताला हमें खुदा ताला ने हमें वेरीफाई किया है इस बात के लिए कि हम चाहे तो हलाल हराम करें। बस उस चीज़ को अल्लाह ताला खुलवाना चाहता है कि ज़रा बुलाओ अपने शरीकों को और उनसे पूछो कि क्या ये चीज़ें खुदा ने हराम की हैं, जैसे ही पूछो। फ़इन शहीदू, अगर वो यूँ कहें कि हाँ खुदा ने हराम की है, इतनी बेगैरती को उतर आए कि हाँ खुदा ही ने हराम की है, यूं कह दे, फला तशहद माअहुम, तो फिर आप उनके साथ मज़ीद आप उनके साथ गवाही न देना, यानी आप यूं मत कहना कि खुदा ने हराम नहीं की, क्योंकि मंशा उनको लाजवाब करना नहीं है, मंशा तो उनको अखलाकी तौर से चुप करना है। और जो आदमी इस कमीनगी में उतर आया कि जानते बुझते यूं कह रहा है कि हाँ खुदा ने हराम की है, वो तो बहस कर रहा है, उससे बात करने से फायदा ही क्या। फ़इन शहीदू फला तशहद मअहुम वला तत्तबि अहवा अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना वल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरा वहुम बिरब्बिहिम यअदिलून। और वो लोग जो हमारी आयतों को झुठला दें, आखिरत पर यकीन न करें और अपने रब के साथ दूसरों को बराबर समझें, कभी उनकी ख्वाहिशात का इत्तिबा मत करना। जिन्हें न आखिरत का डर होता है, न खुदा के दलाइल नजर आते हैं, न खुदा की अज़मत का एहसास होता है। खुदा आखिरत और रिसालत जिनके लिए कोई माना नहीं रखते, न खुदा से डर रहे हैं न आखिरत से डर रहे हैं, खुदा के साथ दूसरों को बराबर समझ रहे हैं और आखिरत का डर उनको नहीं होता, और अल्लाह की जो निशानियां पूरी कायनात में फैली हैं वो उनके लिए दलील नहीं बनती। तो फिर ऐसे लोगों को कोई बात समझाना बेकार, इनसे बात न करें, इनकी ख्वाहिशात के पीछे न पड़े, जो कहना चाहते हैं कहते रहें। या आपसे यूं कह रहे हैं आप हमारी दो चार चीज़ें मान लीजिए, हम आपके साथ आ जाएंगे, कंप्रोमाइज़ कर लें हमारे साथ, हम सारे इख्तिलाफ़ात दूर कर देंगे, आप इनकी एक बात तस्लीम न करें। इसलिए कि ये लोग अल्लाह की उन निशानियों को नहीं मानते जो पूरी कायनात में फैली हुई है, खुदा की आखिरत पर यकीन नहीं करते। वहुम बिरब्बिहिम यादिलून, और खुदा के साथ दूसरों को बराबर समझते हैं। कहाँ बराबर समझते हैं, कब कहाँ मुशरिकीन के बराबर समझते हैं? वो तो अल्लाह ताला को यानी अल्लाह को मानते थे बरहक और सबको शफा मानते थे, खुदा के दरबार में सिफारिशी। बराबर कहाँ समझते थे खुदा के? किसी ने भी खुदा के बराबर नहीं समझा है शरीकों को। ईश्वर के साथ परमेश्वर है, परम है, वो तो परम है, सबसे ऊंचा है, कहाँ बराबर समझ रहा है कोई? परमेश्वर तो सबसे ऊंचा है। या ईसाइयों का गॉड है, वो तो बड़े जी से बनता है गॉड, और बाकी जो है छोटे जी से हैं गॉड्स। तो अल्लाह तो सबसे बड़ा है, बराबर कब है? बराबर तो कोई भी मुशरिक खुदा को बराबर नहीं मानता है अपने शरीकों को। और अल्लाह ताला ये इल्जाम लगा रहा है कि वो बराबर खुदा को, दूसरों को खुदा के साथ बराबर कर रहे हैं। वहुम बिरब्बिहिम यादिलून, खुदा के साथ बराबर कर रहे हैं दूसरों को, हालांकि बराबर तो कोई भी नहीं करता, किसी ने बराबर नहीं किया दुनिया में, किसी मुशरिक कौम ने भी खुदा के बराबर नहीं किया है अपने शरीक को, उनके नीचे ही मानते हैं, तहत ही मानते हैं। ईसाई भी अगर ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहते हैं तो खुदा का बेटा कहते हैं, खुदा के बराबर नहीं कहते। हादिस कहते हैं, बाद में पैदा हुए, खुदा तो हमेशा से है, खुदा से निकले, पहले इंसान थे बाद में खुदा हुए, लेकिन खुदा तो बरतर, खुदाए बरतर को सब मानते हैं। तो जब खुदाए बरतर है तो अल्लाह ताला को फरमाना वहुम बिरब्बिहिम यादिलून, खुदा के बराबर समझ लिया ना दूसरों को, यानी अकीदे और एतिकाद में ना सही लेकिन अमल की सतह पर रविया तो उन्होंने वही दिया। अल्लाह ताला की अल्लाह की मस्जिद तो आबाद नहीं और उनका आस्ताने आबाद है, तो फिर अल्लाह के बराबर नहीं तो क्या समझे? खुदा खुदा के हाँ खुदा के आगे तो इतना सर नहीं झुकाया जितना औरों के आगे झुकाया। खुदा के बराबर भी कहा, औरों को बड़ा समझ लिया खुदा। खुदा के अहकामात को इतनी अहमियत नहीं दी जिंदगी में जितनी दूसरों के अहकामात को दी। खुदा के रिश्ते को इतना अहम नहीं समझा जितना दूसरों के रिश्ते को समझा। तो जाहिर बात है खुदा के बराबर किया, बल्कि खुदा से भी बरतर समझ लिया दूसरों को।
जिंदगी में अकीदे पर तो कहते रहे कि हाँ खुदा ही बरतर, खुदा ही बरतर, लेकिन रवैये और अमल में दूसरों को खुदा के बराबर समझ लिए। इतना ही आम समझने लगे औरों को भी जितना खुदा को समझते हैं, उसको खुदा ने कहा कि ये दूसरों को खुदा के बराबर समझ रहे हैं। हालांकि मुशरिकीन मक्का भी जो तलबिया पढ़ते थे उसमें साफ तौर से वो कोट करते थे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इल्ला शरीकन हुवा लक तमलिकु। यानी हज में मुशरिकीन मक्का का तलबिया जो हज में वो पढ़ते थे हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले, वो ये था कि अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, हम हाजिर हैं तेरे दरबार में, हम हाजिर हैं, ला शरीक लक लब्बैक, तेरा कोई शरीक नहीं, इल्ला शरीकन हुवा लक तमलिकु, बस वो शरीक जिसका तू मालिक है, जो तेरा ममलूक है, हुवा लक तमलिकु, बस वही शरीक हो सकता है खुदा तेरा, जिसका जिसको तूने खुद इजाजत दी है शरीक बनाने की, और जिसका तू मा, मा, मालिक है और वो तेरा ममलूक और गुलाम है। वो अपने शरीकों को ममलूक मान रहे हैं खुदा के, और खुदा उनसे कह रहा है कि तुम खुदा के बराबर समझ रहे हो, या या यहूद से कह रहा है कि तुम अपने उलमा और अहबार और रहबान को खुदा के बराबर समझ रहे हो। इत्तखाज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबन मिन दूनिल्लाह, इन्होंने अपने अहबार को, अपने रुहबान को, अपने उलमा को और अपने अपने सूफिया के नाम, उलमा और सूफिया, अहबार तो हुए उलमा और रुहबान हुए सूफिया। अब उन्होंने अपने उलमा को और सूफिया को खुदा के बराबर समझ लिया है। तो हज़रत अदी इब्न हातिम ने पूछा हुजूर से, तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है कि हुजूर हमने कहाँ समझा था खुदा के बराबर, तो हम तो नहीं समझा था, हम तो खुदा की बात करते थे, उसके अलावा किसी की बात नहीं करते थे। तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है। इस आयत के नाज़िल होने के बाद बाकायदा सवाल किया हुजूर से कि हुजूर ये क्या कुरान करीम हम पर इल्ज़ाम लगा रहा है कि हमने खुदा के बराबर समझा, हमने तो बराबर नहीं समझा, उनको खुदा के बराबर नहीं समझा। तो आपने इरशाद फरमाया कि ऐसा नहीं था कि अगर किसी चीज़ को वो हलाल करते तो तुम उसको हलाल समझते थे, और किसी को वो हराम करते तुम उसको हराम समझते थे, अक्ल बिल्कुल ताक में रख देते थे। तो हज़रत अदी इब्न हातिम ने फरमाया कि हुजूर ऐसा तो था। तो आपने फरमाया यही तो है खुदा के बराबर समझना, और यही तो है उनको खुदा बनाना, और यही तो है उनकी इबादत करना, यही है उनकी इबादत करना कि तुमने बिल्कुल सुराख बंद कर लिया अक्ल के, जिधर चला रहे हैं उनके डोर में बंधे हुए हो, जहां जहां ले गड्ढे में गए तो गड्ढे में गिर रहे हो जाकर, पूछ ही नहीं रहे हो। यही है खुदा बनाना किसी को, यही है रब बनाना, और यही है उसकी इबादत करना। सराहतन कुरान अहादीस में इसकी तशरीह मौजूद है। अल्लाह के बराबर बनाने का मतलब तफसील से मैं इंशाअल्लाह किसी वक्त पूरा दर्स इस मौज़ू में दूंगा, और मैं अभी किताब में लिखा भी है दूसरे बाब में क्या मतलब होता है खुदा के बराबर बनाने का, खुदा के बराबर किसी को बनाने का। उसमें हम भी हम, हम भी उसी उसी ट्रैक पे जा रहे हैं बिल्कुल। हमने भी यही किया है कि हम ये समझते हैं कि हम धीरे धीरे, जैसे वो लोग यहूद के साथ यही हुआ, यहूद पहले अकाबिर का एहतराम और फिर अकाबिर परस्ती और फिर उनको खुदा बनाना, यही स्टेप बाय स्टेप यही पहुंचे, इन्हीं मराहिल से हम गुजर रहे हैं। हमने बिल्कुल खुदा बना लिया है, बिल्कुल खुदा बना लिया है। quran मैंने कई कई बार मैंने खुद महसूस किया है कि बाज़ हजरात के और बाज़ हजरतों के जब मुरीद आते हैं उन्हें हम कुरान करीम सुनाएं, कुरान करीम के सही आयात सुनाएं, अहादीस से सही सरीहा सुनाएं, ऐसा लगता है टप्पा खा के चली गई, आयत का पता ही नहीं है।
पता ही नहीं है, कोई कोई असर ही नहीं है। इसके बदले अगर हमें एक मकूला उनकी हजरत का नकल कर दें तो बस चीज साबित हो जाती है। quran से कोई चीज साबित नहीं होती, ना हदीस से कोई चीज साबित होती है, अल्लाह के फरमान से कोई चीज साबित ही नहीं होती है, मकूला हजरत से चीज साबित होती है। यह है खुदा बनाना, ये खुदा बनाना है। और इसको अल्लाह ने फरमाया वहुम बिरब्बिहिम यादिलून, जो अपने खुदा के बराबर दूसरों को समझते हो उनसे बात करना ही बेकार है, उससे उसकी बात मत कीजिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनको आप उनकी ख्वाहिशात के इत्तिबा मत कीजिए। वला तत्तबि अहवाल लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना। ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे कहिए कि जो वही मेरे पर नाजिल होती है, मैं तो उस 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 वही में कोई भी चीज़ इन चीज़ों में हराम नहीं पाता किसी भी खाने वाले के लिए जो वो खाता हो, मगर ये कि हाँ वो मुर्दार हो या बहता हुआ खून हो या खिंजीर का गोश्त हो, इसलिए कि ये नापाकी है, औ फिस्क़न, या फिर वो खुदा की नाफरमानी हो, यानी ये कि अल्लाह के नाम पर किसी जानवर को कुर्बान किया गया। फिर भी जो आदमी मजबूर हो और जिसका खुदा की नाफरमानी का इरादा न हो और जो आदी न बनना चाहे तो यकीनन वो इस्तेमाल कर सकता है, और तेरा रब बख्शने वाला और मेहरबान है। हाँ, हमने यहूदियों पर हराम किए थे तमाम वो जानवर जो यानी नाखून वाले हैं, कुल्लज़ी ज़ुफुर, और गाय और बकरी की हमने चर्बी उन पर हराम की थी, मगर वो चर्बी नहीं जो उनकी पीठों पर या उनकी आंतों में या उनकी हड्डियों पर लगी हो। ये सजा थी उनकी सरकशी की, और हम ही सच्चे हैं। फिर भी अगर ये आपको झुटलाएं तो आप इनसे कहिए कि तुम्हारा रब यकीनन बड़ी रहमत वाला है, लेकिन उसका अजाब मुजरिमों के ऊपर से पलटता नहीं है। यकीनन ये लोग यूं कहेंगे कि अगर अल्लाह चाहता तो हमारे आबा अजदाद शिर्क कर, न हमारे आबा अजदाद शिर्क करते, न हम शिर्क करते, और न हम किसी चीज़ को खुदा की मशीयत के बगैर हराम कर सकते थे। इनसे पहले भी जितने झूठे हुए उन्होंने ऐसा ही कहा है, ऐसे ही झुटलाने वालों ने ऐसे ही कहा है, यहां तक कि हमारे अजाब का मजा उन्होंने चख लिया है। इनसे आप पूछें क्या तुम्हारे पास कोई दलील है जिसको तुम पेश कर सकते हो? तुम तो सिर्फ अटकल से बात करते हो और तुम तो सिर्फ अटकल बाजियां करते हो। इनसे कहो अल्लाह के पास तो सिर्फ दलील रोशन है, और अगर अल्लाह चाहता तो तुम सबको हिदायत दे सकता था। और फिर इनसे कहो कि तुम अपने उन गवाहों को लाओ जो तुम जो तुम्हारे गवाह हैं, जो ये गवाही दें कि ये अल्लाह ने हराम की है ये चीजें। फिर अगर वो गवाही दे दें तो आप उनके साथ फिर गवाही न दें, और आप इन लोगों की ख्वाहिशात का इत्तिबा न करें ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमारी निशानियों को झुटलाते हैं और जो आखिरत पर यकीन नहीं करते हैं और जो अपने रब के साथ दूसरों को बराबर समझ बराबर कर देते हैं। कोई सवाल है इसके बारे में?
अमूमन जो शिकार होता है जाते हैं वो फिर उसमें जान वगैरह करना तो उसको ज़िबा किया जाता है वहाँ से,
ज़िबा क्या रहता है यानी
मतलब जो शिकार होता है उसको होता है, खून बहता है।
तो गोली लग गई।
शिकार के बंदूक से, बंदूक से ना, बंदूक का शिकार का मसला ऐसा है कि इसमें इख्तिलाफ है।
ठीक।
जो उलमा हैं वो ये मानते हैं कि ऐसा है बंदूक की गोली जैसे लठ मार दिया, जैसे लठ मार दिया तो लठ का लठ से अगर कोई जानवर मर जाए तो वो मैता माना जाता है और वो मुर्दार हो जाता है, तो उसमें ले लेते हैं। और कुछ उलमा जो दौरे जदीद के हैं वो ये कहते हैं कि बंदूक से जानवर मरता है वो ऐसा नहीं है जैसे लठ से मरा, बल्कि ऐसा है जैसे तीर से मरा। तीर अगर बिस्मिल्लाह करके छोड़ दिया जाए और जानवर मर जाए तो वो ज़िबा माना जाता है। तो बंदूक की गोली जिस स्पीड से जाती है उस स्पीड की वजह से उसमें एक धार बन जाती है, तो फिर जब जाकर वो लगती है तो उसमें खून भी बहता है जानवर का। लिहाजा लठ में जब लठ लगता है तो ना तो खाल में पंक्चर होता है, खर्क से कहते हैं, खाल में पंक्चर नहीं होता लठ लगने से, और ना ही खून बहता है। लिहाजा बंदूक की गोली को लठ पर लठ पर नहीं क़यास करना चाहिए, बल्कि तीर पर क़यास करना चाहिए। तीर के तीर का उसूल यह है कि तीर को बिस्मिल्लाह करके फेंक दिया जाए तो फिर वो उसको ज़िबा नहीं करना पड़ता है। तो इसलिए जो लोग इसको लठ के हुक्म में लेते हैं वो कहते हैं जानवर के मरने से पहले पहले इसको अगर हमने ज़िबा कर लिया तो ज़िबा हो गया, इसलिए जायज़ है। और अगर मर गया वो उसी चोट से तो वो चोट से मरा है, न कि पंक्चर से, खून बहने से नहीं मरा है। और बंदूक वाले ये बंदूक को जायज़ कहते हैं, वो कहते हैं कि वो पंचर हो जाता है बंदूक से उसकी खाल में और उससे खून भी बहता है।